नमस्कार बच्चों, हीरोन का सूत्र अध्याय 12, और आपको याद होगा 12.2 हमारी एक्सरसाइज चल रही थी। पेज नंबर 248, 248, दो की घातें हैं, दो की घात एक, दो की घात दो, दो की घात तीन और बस। बच्चों कभी कभी ये घातें याद कर लिया करो आप लोग, एक बार हम मौका है याद ही दिला देते हैं। ये टिप्स पे होना चाहिए बच्चों, वक्त बचाता है हमारा। ये तो आपको मालूम ही ना, दो की घात सात मतलब दो गुणा दो गुणा दो, सात बार गुणा। दो की घात आठ मतलब दो गुणा दो गुणा आठ बार गुणा। तो दो की घात, अच्छा शून्य भी ले लीजिए, दो की घात जीरो का मान एक, दो चार आठ सोलह बत्तीस चौसठ, one two eight two five six five one two one zero two four, इसमें भी सिक्सटी फोर सही लिख दें हम, one zero two four, two zero four eight and four zero nine six. इसमें बच्चों एक बात और बताएंगे हम, ये जो है चूंकि इसमें दो का भाग लगता है, इसमें तीन का भाग लग रहा है बारह में, इसलिए फोर जीरो नाइन सिक्स स्क्वायर भी है, किसका, सिक्सटी फोर का, और क्यूब भी है, किसका, इसका अगर हम क्यूब रूट निकालें घनमूल तो सोलह आएगा। आपको एक दो मिनट का हम कीमती वक्त दे रहे हैं बच्चों, यहां तक आप नोट कीजिए, गणित को थोड़ा सा स्ट्रांग बनाएंगी, याद कीजिए।
यस बच्चों, तो इनमें कभी दो की घात, कभी तीन की घात और चार की घातों में क्या होता है पता है? ये अगर एक दो की घात को एक छोड़ के एक कदम हम चले ना बच्चों, अच्छा ये 64 हमने लिखा नहीं था, एक कदम छोड़ के चलें तो वो चार की घात तैयार हो रही है। ठीक है, जस्ट आधा, दो की घात का जस्ट हाफ, दो की घात दो है तो ये चार की घात एक बना, दो की घात चार है तो चार की घात दो, दो की घात छह है तो चार की घात तीन। ऐसे थोड़ा सा मैथ्स को आप स्ट्रांग कीजिए, गणित को स्ट्रांग कीजिए। आज हमारे जो सवाल है बच्चों, सवाल नंबर आठ, सात तक हम ले चुके थे, केवल नौ सवाल है। सवाल नंबर नौ एक कीमती सवाल है, इसलिए सवाल नंबर नौ का आपको आंसर्स के अंदर जो है ना उत्तर तालिका में संभवतः इसी सवाल में थोड़ा सा विस्तार से समझा रखा है। यस, सवाल नंबर नौ के लिए उत्तर माला में थोड़ा विस्तार से आपको मिलेगा इसका उत्तर। देखिए, अभी फिलहाल हम बात कर रहे हैं सवाल नंबर आठ की। फर्श पर एक फूलों का डिजाइन सोलह त्रिभुजाकार टाइलों से बनाया गया है, जिसमें से प्रत्येक की भुजाएं नौ सेमी, अट्ठाईस सेमी और पैंतीस सेमी है। नौ, अट्ठाईस और पैंतीस, और आकृति में दिख भी रहा है। इन टाइलों को पचास पैसे प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर की दर से पॉलिश कराने का व्यय ज्ञात कीजिए। पचास पैसे प्रति सीएम स्क्वायर। कितने टाइल्स है? सोलह है। किस तरह की है? त्रिभुजाकार। तो पहले हम एक ट्रायंगल का क्षेत्रफल ले लेंगे जिसकी भुजाएं हमारे को दे रखी है नौ, अट्ठाईस और पैंतीस। क्योंकि बच्चों इसमें भी रूट आने की संभावना है तो हम उसको किसमें ले लेंगे?
लगभग में, अप्रॉक्स में रूट कितना आएगा वो हम देखते हैं जरा। अप्रॉक्स वैल्यू देखिए, और अगर वक्त रहता है तो हम आज थोड़ा सा ये क्विक कैलकुलेशंस वाली चीज वो भी देखेंगे। 25 तक के स्क्वायर आपको, आपको याद रहने ही रहने चाहिए, 10 तक के क्यूब हमेशा याद रहने चाहिए। पहाड़े जब जब भी आपको वक्त मिले आप दोहराते रहिए। अभी क्लास नाइन्थ में हो आप लोग, ध्यान रखिए। यस, सवाल नंबर हमारा चल रहा था 8, और इसका केवल एक त्रिभुज हम बना लेते हैं बच्चों। सवाल नंबर 8 में डिजाइनदार टाइल्स हैं, हम केवल एक त्रिभुज को उठा रहे हैं। यस, इस तरह से ये, और इसी तरह से नीचे भी एक डिजाइन बन रही है। कितने कितनी? 28, 35 और 9, 28 सेंटीमीटर, 35 सेंटीमीटर एंड 9 सेंटीमीटर। तो सबसे पहला काम हम हीरो के सूत्र में, चूंकि हमारे को इन भुजाओं से कोई आइडिया नहीं है कि ये समकोण त्रिभुज बन रहा है या किस तरह का बन रहा है, तो हम हीरो के सूत्र में एस का मान A plus B plus C divided by 2, A B C आइए पहले निर्धारित कर लें। ए का मान 9 सेंटीमीटर हमने लिया, ए बराबर 9 सेंटीमीटर, 9 बराबर ए नहीं लिखिए, ए बराबर 9 सेंटीमीटर, बी का मान 28 सेंटीमीटर और सी का मान 35 सेंटीमीटर। तो first of all S A plus B plus C divided by 2, A का मान 9 प्लस 28 प्लस 35 डिवाइडेड बाई 2, 9 और 8 17, 17 और 5 22, 2 हासिल के, 2 और 3 5, 5 और 2 7, 72 डिवाइडेड बाई 2 डिवाइडेड बाई 2।
एक बार पुनः पुनः देख लीजिए, 9 8 17, 17 और 5 22, 2 हासिल के 2, 2 और 2 4 और 3 7, तो एस का मान आया 36, हाफ सेमी पेरीमीटर। त्रिभुज का क्षेत्रफल, इसमें नेमिंग हम कर देते हैं ए, बी और सी। तो त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल, सूत्र आप लोगों को अब तक तो याद हो ही गया होगा। और बच्चों इसके बाद में अगली जो एक्सरसाइज है ना, वो सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, घन घनाभ बेलन शंकु गोले उसमें हमारे को मिलेंगे। कुछ आप छोटी क्लासेस में भी पढ़ के आए घन घनाभ वगैरह के बारे में, बेलन के बारे में भी 8th class में था बच्चों। रेगुलर बने ही रहिए, क्लास में एब्सेंट नहीं रहिए, आ जाएगा सबको समझ। S, S minus A, S minus B, S minus C. तो एस का मान 36, 36 माइनस 9, 36 माइनस 28 एंड 36 माइनस 35। इधर हमारे पास में आया 36, इधर 36 में से 9 गया तो 27, 36 में से 28 गए, कितने बचे? 8 सेंटीमीटर। और यहां हमारे पास में केवल एक बचा। तो जैसे हमने आपसे कह रखा है, इनको गुणा करने के बजाय 9 चौक 36, 2 गुणा 2 गुणा 3 गुणा 3, 36 के टुकड़े, 27 क्यूब है 3 का, 3 गुणा 3 गुणा 3 इधर आया, 8 क्यूब है 2 का, 2 गुणा 2 गुणा 2 और 1 क्यूब है 1 का, 36 स्क्वायर है, ये क्यूब है, ये क्यूब है, इसको बेचारे को कभी भी स्क्वायर क्यूब कुछ भी बना सकते हैं, लेकिन चूंकि संख्या केवल एक है हमने छोड़ ही दिया, उसके वर्गमूल की हमारे को कोई इतनी दिक्कत नहीं है। अब ये 2 कितनी बार है, 1 2 3 4 5, तो हमने केवल पेयर हमारे 2 बने, वो हम यहां लिख रहे हैं बच्चों। चलिए एक बार तो हम यहां लिख, लिख ही देते हैं। 2 गुणा 2, 2 पेयर से 2 बाहर आ गए, 1 2 3 4 5, 5 बार 3 है, तो इसमें भी हमारा एक पेयर इधर बना और एक इधर बना, 3 गुणा 3 बाहर, और वर्गमूल में एक तो 2 रह गया और एक 3 रह गया बच्चों।
तो दो दूनी चार, चार नाम छत्तीस, थर्टी सिक्स रूट कितना सिक्स। ये कह रहा था मैं, रूट सिक्स का मान आप लोगों को हम बता देते हैं, रूट सिक्स और उसका मान है two point four five approx, two point four five. तो यहां छत्तीस गुणा टू पॉइंट फोर फाइव, पहले हमने उसको छत्तीस से गुणा किया, फिर जो आया ना बच्चों उसको हम, क्योंकि ये एक टाइल है और इस तरह की कितनी टाइल्स है, हाँ हाँ, इस तरह की हमारे पास में जो टाइल्स की संख्या है वो है सोलह, सवाल में गिवन है। पहले यहां तक आप लोग उतारिए सभी सोलह टाइल्स, और फिर इन टाइलों का पचास पैसे प्रति सेंटीमीटर की स्क्वायर की दर से हमारे को मूल्य भी ज्ञात करना है। तो यहां तक तो आप लोग उतारिए पहले। त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल हमने ज्ञात किया, कैसे? एबीसी पहले निर्धारित की, एस का मान निकाला, A plus B plus C divided by two, वो आया थर्टी सिक्स। फिर थर्टी सिक्स एस का मान होने से S, S minus A, S minus B, S minus C और उसका वर्गमूल, ये मान हमने लगाया। और फिर आप लोगों की नजरों के सामने इसमें पेयर बाहर लेते गए लेते गए, हमारे पास में आया कितना, थर्टी सिक्स रूट सिक्स, और रूट सिक्स की वैल्यू हमने बताई टू पॉइंट फोर फाइव लगभग। ये पॉइंट पीछे के बच्चों को दिख तो रहा है ना, टू पॉइंट फोर फाइव, क्योंकि दो पॉइंट चार का स्क्वायर होता है फाइव पॉइंट सेवन सिक्स, और दो पॉइंट पांच का जो होता है वो होता है कितना, दो पॉइंट पांच का सिक्स पॉइंट टू फाइव। वैसे इसका स्क्वायर अगर करेंगे ना दो सौ पैंतालीस को दो सौ पैंतालीस से, तो six double zero two five, वैदिक मैथ्स लगती है इसमें, एकाधिक पूर्व एंड, ध्यान रखिए। तो यहां तक हम पहुंच गए। अब केवल मूल्य ज्ञात करना है इस सवाल में, अगर आप स्वयं कर सके तो उसका कोई मुकाबला ही नहीं है। मिलते बच्चों एक दो मिनट के अंतराल के बाद।
एक बार पुनः स्वागत है ICT की लाइव क्लासेस में। बच्चों देखिए, अब 36 को हमारे को मल्टीप्लाई करना है 2.45, चाहे तो आप इसका पॉइंट हटा के बटे में 100 लिख सकते हैं, उससे भी सॉल्व कर सकते हैं, अदरवाइज इनको आप गुणा कीजिए। ठीक है, हमने अभी इस दौरान बच्चों हम गुणा करके थोड़ा सा वक्त बचा लेते हैं, ध्यान रखिए। अभी अभी इसको हमने गुणा किया 88.20, मतलब ये आया था 8820, लेकिन पीछे से दो अंक के बाद में पॉइंट यहां लगा लिया। सेंटीमीटर स्क्वायर, ये एक टाइल का है, एक टाइल का, इसलिए 16 टाइल का, कितने? यस, 16 टाइलों का का क्षेत्रफल, तो 16 से हमने इसको गुणा किया double eight point two zero, वो आया one four one one point two zero centimetre square. ठीक है बच्चों, यहां पे सोलह दूनी बत्तीस का दो, जीरो का तो आ ही गया, सोलह दूनी बत्तीस असल लगी तीन, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस और तीन एक सौ इकतीस और तेरह हासिल के सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस और तीन एक सौ इकतालीस। अब यहां पे हमारे को मूल्य भी ज्ञात करना है, व्यय ज्ञात करना है। व्यय लिख दीजिए, व्यय डायरेक्ट उत्तर हम निकाल रहे हैं क्योंकि हमारे पास में टाइल्स का कुल क्षेत्रफल आ गया और हमारे को जो दिया हुआ है 50 पैसे प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर, 50 पैसे प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर, तो रुपए में बदलेंगे तो 0.50 हो जाएगा वो, मल्टीप्लाई बाई 1411.20। ठीक है, अगर मैं इसका पॉइंट हटा दूं तो बटे में वो 100 हो जाएगा। एक तरह से ये एक बटे दो है, एक बटे दो रुपए में बदला है बच्चों, मैंने ध्यान रखना, 1411.20 और ये आया 705.60। ये हमारा उत्तर हो गया इसका, 705 रुपए 60 पैसे। आंसर शीट में यही है बच्चों, उतार लीजिए जल्दी से सवाल नंबर 8। अब सवाल नंबर 9 जो कीमती सवाल है, एक थोड़ा सा मुश्किल सवाल है, उसको समझने की कोशिश करते हैं। सवाल नंबर ये था 8। नौवें सवाल में एक फील्ड है ना, एक खेत है हमारे पास में, समलंब के आकार का है, जिसकी समांतर भुजाएं 15 मीटर और 10 मीटर है, असमांतर भुजाएं 14 मीटर और 13 मीटर है। इस खेत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इस खेत का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। समलंब चतुर्भुज के आकार का आपको दिया गया है। असमांतर भुजाएं 14 और 13 है, एक तरफ 13 और एक तरफ 14 है। चूंकि आंसर शीट में भी इस तरह का चित्र बना हुआ है तो आप वहां से भी देख सकते हैं किस तरह का सवाल बनेगा। देखिए जरा, सवाल नंबर 9, अंतिम सवाल। और अगली क्लास से बच्चों हम अगला जो चैप्टर है अध्याय 13 है वो स्टार्ट कर देंगे। ध्यान रखिएगा, शुरू में कुछ बेसिक्स हम समझाएंगे, कोशिश करेंगे मॉडल्स से आप लोगों को समझाने की। सवाल नंबर 9, समलंब चतुर्भुज।
Yes, A B C D, हम आप लोगों को कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं रहे इसलिए उसी के अनुसार लेके चल रहे हैं। ये सी और ये डी, ये तो हमारे को समलंब चतुर्भुज का जिसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है उसकी भुजाएं दी गई है। ये 10 सेंटीमीटर, 10 मीटर है बच्चों इसमें, है ना, खेत का मामला है ये, और 25 मीटर ये। अब यहां पे क्या किया हमने, ये 13 मीटर और ये 14 मीटर आपको दिया हुआ है, 13 मीटर और इधर 14 मीटर। इसमें एक विशेष बात आपको करनी होगी, वो क्या है कि एडी के समांतर एक रेखा हमने यहां से खींची, एडी के समांतर ये डॉट डॉट से खींच ली, और ये 25 मीटर को नीचे लिखते हैं क्योंकि आपको जो आंसर शीट में दिया हुआ है वो इस बिंदु का नाम ही एम दिया गया है, ई दिया है, ई, एम तो परपेंडिकुलर डाला है, ई। और एक बात और ध्यान रखना होगा, इससे ऊंचाई हम ज्ञात करेंगे, ऊंचाई ये एच परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो अब एक छोटी सी बात हम पूछ रहे हैं आपसे, ये 10 तो ये 10, और इधर में क्या हुआ, हाँ हाँ, जब यहां तक 10 हो गया ना बच्चों ये, तो इधर कितना बचा, ये टोटल 25 था, टोटल 25 मीटर था, इसमें से 10 इसने ले लिए तो इधर हमारे पास में 15 मीटर आया। और एक विशेष बात और ध्यान रखनी पड़ेगी कि क्योंकि ये इसके हमने समांतर खींची है, ये इसके समांतर पहले से ही है ये वाली भुजा, इसलिए समांतर चतुर्भुज हो गई, तो ये 13 बराबर 13 मीटर। इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा चित्र में, मतलब एक समलंब चतुर्भुज में से हमने एक समांतर चतुर्भुज निकाल लिया, ठीक है। अब पहले हम क्या करेंगे, बीईसी का क्षेत्रफल निकालेंगे। बीईसी पुनः पुनः सुन लीजिए, 13 14 15, ये याद भी होना चाहिए, अक्सर ये सवाल आ जाता है। 84 मीटर स्क्वायर उसका क्षेत्रफल होता है, इतनी प्रैक्टिस से याद ही हो जाना चाहिए। आइए, लेकिन हम यहां पे इसको ज्ञात करेंगे।
सूत्र तो यही लग जाएगा। एस का मान पहले निकालते हैं, करेंगे कैसे पहले एक बार रफली समझ लीजिए कि इसमें इस त्रिभुज का क्षेत्रफल हम Heron's फॉर्मूले से ज्ञात करेंगे। हीरोन्स के सूत्र कौन सा, बीईसी। एबीसी पहले से तय कर लीजिए। यस, मान लीजिए ए हमने मान ली चौदह मीटर और इधर मान लिया हमने पंद्रह मीटर और इधर मान लिया तेरह मीटर। तो पहले एस चौदह प्लस पंद्रह प्लस तेरह बटे दो, 42 डिवाइडेड बाई 2, 21 मीटर। यस, त्रिभुज का क्षेत्रफल आप सभी जानते हैं, S, S minus A, S minus B, S minus C. S का मान 21, 21 माइनस चौदह, 21 माइनस पंद्रह, 21 माइनस तेरह, तो 21 मल्टीप्लाई बाई 21 माइनस 14, 21 में से 14 गए, 7 बचे। इधर हमारे पास में 6 और इधर रहे 8। फिर क्या था, 21 के 3 गुणा 7, 7 प्राइम नंबर है, अभाज्य संख्या है, 6 के टुकड़े 2 गुणा 3 और 8 के जो गुणनखंड हुए 2 गुणा 2 गुणा 2, 2 गुणा 2 गुणा 2। अब यहां पे देखते हैं बच्चों, एक पेयर बल्कि दो पेयर बने तो 2 गुणा 2 बाहर आ गया, 3 का एक पेयर बना, 3 बाहर आ गया और एक 7 ने बनाया तो 7 बाहर आ गया। सात इक्कीस, इक्कीस दूनी बयालीस, बयालीस दूनी चौरासी, 84 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये किसका क्षेत्रफल हो गया, त्रिभुज का, 84 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है ना बच्चों, एक बार वापस से हम समझा देते हैं कि इसमें हमने बीई समांतर एडी खींची थी, ठीक है ना बच्चों, इसलिए एबीईडी एक समांतर चतुर्भुज होगा।
ठीक है, और इसी आधार पे हमने एडी को किसके बराबर, बीई बराबर 13 मीटर ले लिया था, और दूसरा डीई किसके बराबर, एबी के, वो हमने 10 मीटर ले लिया था। इसी आधार पे हमने इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात किया, वो आया 84 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हमने क्या किया बच्चों, यहां पे ये जो त्रिभुज का क्षेत्रफल आया हमारे पास में 84 सेंटीमीटर स्क्वायर, इसमें हमने आधार गुणा ऊंचाई के सामने कर दिया इसको, 1/2 गुणा आधार गुणा ऊंचाई। क्या बोला मैंने, 1/2 गुणा आधार गुणा ऊंचाई। तो कैसे करेंगे समझिए जरा। यस, त्रिभुज बीईसी का ही क्षेत्रफल है, लेकिन ये हमने हीरो के सूत्र से ज्ञात किया। त्रिभुज बीईसी का क्षेत्रफल, अब की बार हम 1/2 गुणा आधार गुणा ऊंचाई लगा रहे हैं, तो 1/2 आधार ईसी ले रहे हैं हम और ऊंचाई बीएम। आप चाहे तो यहां पे जिक्र कर सकते हैं, तथा बीएम लंब है किस पर, डीसी पर। तो कभी ऊंचाई होगी तो ये ऊंचाई निकाल देगा हमारे को। तो हमने 1/2 की जगह 1/2, ईसी का मान हमारे पास में 15 मीटर है, ऊंचाई एच लिख दीजिए, हाइट एच, बीएम भी लिख सकते हैं, बराबर 84। अब आप कहेंगे 84 कहां से आया? अरे ज्ञात किया ना बच्चों आप लोगों के सामने, 84 सेंटीमीटर स्क्वायर, ध्यान रखिए। यस, तो एच का मान 84 इंटू टू डिवाइडेड बाई 15, 3 से कटा ये 21 बार, 3 से कटा 5 बार, 21 बार नहीं बच्चों, ये कटा 28 बार, 3 दूनी 6, 3 अट्ठे 24, और यहां पे 28 दूनी 56, 56 में हमने जो 5 का भाग लगाया वो आया 11.2 सेंटीमीटर, 11.2 सेंटीमीटर। अब हम इस समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं दो तरीके से, या तो डायरेक्ट समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल का सूत्र लगाइए, या फिर, या फिर समांतर चतुर्भुज और जो त्रिभुज का क्षेत्रफल है उसको जोड़ भी सकते हैं। तो जोड़ने की बजाय हम डायरेक्ट समलंब चतुर्भुज के क्षेत्रफल की तरफ चल रहे हैं। समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल एक बटे दो गुणा समांतर भुजाओं का योग गुणा ऊंचाई। क्या बोला मैंने? समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल। बच्चों ये इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान से एक दो बार दोबारा कर लेना, उदाहरण जरूर करने लेना, उदाहरण जरूर कर लीजिएगा आप लोग। समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल एबीसीडी का क्षेत्रफल एक बटे दो गुणा समांतर भुजाओं का योग का योग गुणा ऊंचाई भी लिख सकते हैं और या उनके बीच की दूरी भी लिख सकते हैं गुणा ऊंचाई। तो यहां पे एक बटे दो समांतर भुजाओं में एक पच्चीस है एक दस है, पच्चीस प्लस दस गुणा ग्यारह पॉइंट दो, तो एक बटे दो ये बना पैंतीस और ग्यारह पॉइंट दो, इसमें पॉइंट हम हटा लेते हैं, दशमलव की गलती नहीं हो इसलिए बटे में सौ और ये दस लगा लीजिए क्योंकि पॉइंट के बाद में एक ही अंक है। दो से कटाइए छप्पन बार, इधर पांच से कटाइए सात बार, पांच से कटाइए दो, दो से कटाइए अट्ठाईस बार और अट्ठाईस गुणा सात one ninety six centimetre square. Answer sheet में 196 सेंटीमीटर। बच्चों आंसर शीट में ना मीटर स्क्वायर छपा हुआ है, हमारे पास जो बुक है उसमें मीटर स्क्वायर छपा हुआ है, जबकि हमारे को इसमें जो नाप दी गई थी बच्चों वो भी मीटर ही है, मीटर ही है इस बार। तो कुछ जगह पे हमने सेंटीमीटर स्क्वायर कर दिया है, ध्यान रखिएगा, मीटर कर लीजिएगा उसको। खेत का मामला है, मीटर स्क्वायर, मीटर, यहां पे भी आप मीटर स्क्वायर, हो सकता है किसी जगह पे हमने सेंटीमीटर लिख दिया हो, मीटर स्क्वायर कर लीजिएगा उसको। तो 196 मीटर स्क्वायर इसका उत्तर हुआ। एक कीमती सवाल ये था, इसको दोबारा से दोहराइएगा जरूर। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, अगली क्लास में कुछ नया लेके हम फिर हाजिर होंगे। नमस्कार।